लालू जी कहां भेज़ देंगे EDCBI और ना आये गा तो नितिस बाबु आप कहां भेज़ देंगे तो डर से नितिस बाबु इधार आए तो आपकोंची से आए लक्ष जब एक है लक्ष है भाजपा और मोधी को सता से बाहर करना हो सकता है कि उमर के लहाद से उनको परसानी ह परिबार है और इतना लोगतांत्रिक परिबार है उनके पास में अभानी अडानी के पैसा आ गया है ऐसे में बीजेपी जो है वो दिल्ली में अपनी बैठक कर ले है यानि बिहार में लेकर दाव फ़स रही है उसको लेकर बैठा लेक लेकिन इंडिया अटबंधन का जो है लेकर डिल का कते इं monstrous रही है उले में अपने सिट सेरिंग होगा है चुकि फुक फुक कर कदम उठाना है महत्पुर्ण सवाल है बड़ा मिशन है और इसलिए एक-एक सीटों पर शोच समझ करके लोगों की राय जान करके मद्दाताओं के भावनाओं को जान करके फैसला लेना है तो देर तो थोड़ा लगेगा अ प्राप्त होगया है पिसादाब देंगे किसी और खड़ा करेंगे हमने हम लोग नहीं कर nahe नहीं नहीं पर दावेदारी अपना लोग पेस कर रहे हैं रनीती पर चर्चा कर रहे हैं एक एक सीटों पर एक एक उमिद्वारों पर तो इसमें तो थोड़ा दिर लगेगा लेकिन अभी समय है बिल्कुल समय से सब हो जाएगा समय नजदीक आ रहा है इंडिया घटबंदन से लोग तूट रहे हैं अकेले चुनाव लरने का निरने ले रहे हैं ना ना देखिए वा ऐसी बात नहीं है पाटियां तो अकेले ही बनती है और अकेले ही बनती है सबसे पहले तो लक्ष जो है लक्ष अगर एक है तो कोई पूरव से तीर चलाए कोई पशिम से चलाए कोई एक साथ खड़े होकी चलाए लक्ष जब एक है लक्ष है भाजपा और मोदी को सता से बाहर करना तो इस लक्ष में कभी एक जगा बैट करके भी रनिती बन गई कभी किसी कारण बस थोड़ी बाते रह गई अलग अलग भी बाते हो गई लेकिन कुछ गठ बंधन अभी बना हो सकता है कि कुछ किसी कारण बस बात फंस रही हो किसी राज जिक है ब्यार में तो ऐसा कुछ नहीं है लेकिन दूसरे राजे में कोई बात है अगर फंस रही है तो चुनाओ जितने के बाद भी फिर वो गठ बंधन बन जाएगा चुकि लक्ष तो एक ही है मीशन एक ही है इसलिए तूट नहीं रहे हैं यह बड़ा परिवार का संकेत है कि इतना बड़ा परिवार है और इतना लो परिवार के लिए निश्चित रूप से एक बड़ा धोखा हुआ है तो लग रहा है कि आये थे जिस मिशन से उसमें कम्याब हुए नहीं और इसलिए वो चले गए खतरा था कि अगर जीत जाते तब जाते तब क्या होता इसलिए हमें लगाए कि अधर कहीं तो थे यहीं हुआ जा लगता है कि कुछ कम्जूर करने लेकिन उनको लगा कि यहां जाएंगे तो यहां तो कुछ करना है नहीं चुकि उदर BJP के साथ रहते हैं तो BJP में तो कुछ करना होता नहीं है है न हो के वल कमन अधान खाली जाइ सीर राम बोली ये और टो हराम के alright rah ना उनसे बहालिया करवाई गई लाखो जातिये गन्ना करवाया गया आरक्षन बढ़ा दिया गया पशतर परतिसे तो कूट के जब काम लियाएगा तो जो निकम्मे लोग हैं उका करेंगे या हम निकम्मा नहीं भी कर सकते हैं चुकि उगादर्निये हैं उमर है उनकी बुज होगा नहीं और वो चले गए चले गए तो थोड़ा जरूर यह एक हका लगा अभिहार के उमीद पर तो निश्चीत रूप से अफसो जनक बात है लेकि निरने तो जनता को लेना है को एक नेता थोड़े निरने लेता है चालिसों सीट पर बीजेपी त्यारी कर लें आप ल पानी अडानी के पैसा आगया है लेक्टरल बंट से तो उनको त्यारी क्या करना हो तो आदमी भेज देंगे और अगर वो नहीं भी जीता हार भी गया वो तो फिर दूसरा उनके पास में लगता है कि हम तो दूसर को अला के खरीद ले सकते हैं पैसा से नहीं टूट कहां ग तय है कि जो भी वो सीट जीते हैं इसको टूट क्या यहां लोग तंत्र है ना लोग तंत्र कहीं इफाज़त करना है लोग तंत्र और संविधान ही शंकट में तो हम कोई इडी के भाइसे गठ बंधन नहीं ने बनाए है हमारा लोग तंत्रिक गठ बंधन है और इसलिए लोग तंत्र में निर्णा लेने की स्वतंद्रता है बोलने की स्वतंद्रता है हां कहने की स्वतंद्रता है ना कहने की स्वतंद्रता है आने की स्वतंद्रता है कब तक फ्र तो डर से इधार आए है तो डर का एगठ मंधन तो थोड़ा रहता ही दिखने में मजबूत इंडिया कटमने कोई काम ही ने कर रहा था यह इसी होगे बहाली बहाली जाती यह गन्ना देस में और कहीं हुआ उने शव 31 में हिंदुस्तान में जातीय गन्ना हुआ था और हिंदुस्तान में इतनी बड़ी इतनी संख्या में राज्य है तो राज्य में और तो है सबसे जादे तो भजपे कहा है उतर पर देशा यह और जगा है बिहार में क्यों हुआ बिहार में क्यों हुआ बिहार में इ लेकर के लगातार लोगे टूट रहे हैं इंडिया अभी भागपा माले के विधाय अगर आम बली सिंग यादव थे इन्होंने साब तोर पे पनी बातों को रखा फिला लागए का प्रतिक्या अपनी प्रतिक्या नीचे कवेंट बॉक्स में रखेगा आप देख रहे थे सच् झाले कर दो कि झाले के लुड़ भाप दिए।